हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Academy पर। Exam Academy के माध्यम से हम आप सभी के लिए भारत के डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से आए हुए प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और assistant professor से रिलेटेड जो भी जॉब रिक्रूटमेंट से संबंधित इन्फॉर्मेशन रहता है वो आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करता रहता हूं। तो गाइस, आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं भारत के दो Central University और दो स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी की तरफ से आए हुए आए हुए टीचिंग रिक्रूटमेंट के ऊपर। यहाँ से नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है, तो हम इस वीडियो के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे कि वो कौन-कौन सी यूनिवर्सिटियां हैं जहां से रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। एप्लीकेशन फ़ीस के, के ऊपर बात करेंगे और बात करेंगे यहां पर जो फॉर्म फिलअप करने का पूरा प्रोसेस है वो क्या रखा गया है। तो इन सभी चीज़ों को डिटेल्स में समझने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरीके का जो भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए हमारे चैनल के माध्यम से बनाए जाते हैं वो आप लोगों तक टाइम पर पहुंचता रहे। तो ये जो रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है, जो पहली तो हमारी जो पहली यूनिवर्सिटी है जहां से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है वो है हैदराबाद विश्वविद्यालय, जो जो कि एक केंद्रीय विश्वविद्यालय है हैदराबाद की। यहाँ से रिक्रूटमेंट मांगा गया है, स्पेशल पोस्ट है जिसमें एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी के जो रिजर्व कैंडिडेट हैं बैकलॉग के, उनके लिए ये वो भी इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। और यहाँ पर प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर के लिए 22 सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। इसका जो फॉर्म रिलीज़ किया गया था 7 नवंबर 2023 को रिलीज़ किया गया था। लास्ट डेट जो रखी गई है फॉर्म को फिलअप करने की 30 नवंबर 2023 का डेट रखा गया है। और इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद आप लोगों को आप लोगों को इसकी जो हार्ड कॉपी है उसे सेल्फ अटेस्टेड करके आपको इस पते पर स्पीड पोस्ट के माध्यम से या कोरियर के माध्यम से भेजना है 7 दिसंबर 2023 से पहले, तो ही आपका फॉर्म एक्सेप्ट किया जाएगा। यहाँ पर प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर का जो नोटिफिकेशन है कंबाइन कर दिया गया है, जिसमें सैलरी और दोनों मेंशन किए गए हैं। आप देख सकते हैं साइंस डिपार्टमेंट से रिक्रूटमेंट आया हुआ है, ह्यूमैनिटीज़ से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, economics, social science, performing art और मैनेजमेंट से रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। कुल टोटल हैदराबाद यूनिवर्सिटी से प्रोफेसर के लिए 11 पोस्ट है और एसोसिएट प्रोफेसर के लिए भी 11 पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। सैलरी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर आप प्रोफेसर के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं और अपॉइंट हो जाते हैं तो यहाँ पर 1,44,200 रुपये सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी और एसोसिएट प्रोफेसर के लिए यहाँ पर 1,31,400 रुपया सैलरी यहाँ प्रोवाइड कराई जाएगी। हमारी जो अगली यूनिवर्सिटी है जहाँ से रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है वो है हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय, जहां से assistant professor के लिए रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। इसका नोटिफिकेशन जो है वो सात सत्रह नवंबर 2023 को रिलीज़ किया गया था। वॉक इन इंटरव्यू का पोस्ट है जिसमें गेस्ट फैकल्टीज़ के लिए रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है।
यहाँ से अगर आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो यहाँ चार डिपार्टमेंट से रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है, जिसमें स्टैटिक्स में गेस्ट फैकल्टीज़ पर दो पोस्ट रखे गए हैं, कॉमर्स में एक पोस्ट रखे गए हैं, कंप्यूटर साइंस एंड इंफॉर्मेशन में दो पोस्ट रखे गए हैं और संस्कृत डिपार्टमेंट से यहाँ पर एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। कुल टोटल जो यहाँ पर वैकेंसी है वो छः पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट मांगा गया है और यहाँ पर अगर आप फॉर्म फिलअप करते हैं तो किसी तरीके का कोई एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा और सिर्फ जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट रहेंगे उन्हें इंटरव्यू में बुलाया जाएगा। इंटरव्यू का जो डेट है वो एक से दो दिसंबर 2023 का डेट रखा गया है। तो अभी आप लोगों के पास डेट है, आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म को फिलअप करने पर अपॉइंट कर लिए जाते हैं तो जो सैलरी यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड कराई जाएगी वो पचास हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। और हमारी जो अगली यूनिवर्सिटी है जहां से रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है वो है डॉक्टर हमारी जो अगली यूनिवर्सिटी है वो है डॉक्टर डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय, जो कि एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है उत्तर प्रदेश की। यहाँ से assistant professor के लिए रेगुलर पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। ये नोटिफिकेशन 4 नवंबर 2023 को रिलीज़ किया गया था और इसका जो लास्ट डेट है वो 9 दिसंबर 2023 का डेट रखा गया है। यहाँ पर जो सैलरी प्रोवाइड कराई जा रही है प्रोफेसर के लिए वो एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये रखी गई है। एसोसिएट प्रोफेसर के लिए यहाँ पर एक लाख इकतीस हज़ार चार सौ रुपये है और assistant professor के लिए सत्तावन हज़ार सात सौ रुपये सैलरी यहाँ प्रोवाइड कराई जाएगी। यहाँ पर तीनों पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट मांगा गया है, एसोसिएट प्रोफेसर, assistant professor और प्रोफेसर के लिए। लॉ डिपार्टमेंट से लॉ के लिए, इंग्लिश के लिए, कॉमर्स के लिए और लॉ के लिए assistant professor, एसोसिएट प्रोफेसर का पोस्ट है। वहीं डिपार्टमेंट से professor, associate professor, assistant professor तीनों के लिए है। फिजिक्स से रिक्रूटमेंट मांगा गया है, मैथमेटिक्स से तीनों के लिए रिक्रूटमेंट मांगा गया है और माइक्रोबायोलॉजी के लिए भी तीनों पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। तो ये एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है जहां से रेगुलर पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। तो अभी इसका जो लास्ट डेट है वो बचा हुआ है। अगर आप अगर आप यहां से फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। हमारी जो अगली यूनिवर्सिटी है वो है कर्नाटका स्टेट लॉ यूनिवर्सिटी। ये भी एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है जिसे नैक ने ए ग्रेड दिया हुआ है। यहाँ से जो नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था वो 15 नवंबर 2023 को रिलीज़ किया गया था। assistant professor के लिए यहाँ पर पोस्ट आया हुआ है। टेम्परेरी फुल टाइम के लिए यहाँ पर assistant professor के लिए पोस्ट मांगा जा रहा है और गेस्ट फैकल्टीज़ में भी रिक्रूटमेंट मांगा गया है। दो तरीके का रिक्रूटमेंट यहाँ पर आया हुआ है, जिसमें temporary full time assistant professor के लिए अगर आप फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो इसमें लॉ में रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है, पॉलिटिकल साइंस में मांगा जा रहा है और मैथमेटिक्स में कुल आठ सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। यहाँ पर जो सैलरी प्रोवाइड कराई जा रही है पचास हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पर आप लोगों को सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। गेस्ट फैकल्टीज़ के लिए अगर आप यहाँ से फॉर्म फिलअप करते हैं तो यहाँ पर चार डिपार्टमेंट रखे गए हैं। गेस्ट फैकल्टीज़ में भी कुल टोटल यहाँ पर पाँच सीटों पर रिक्रूटमेंट मांगा गया है। लॉ में, कानूनू, कन्नड़ा, मैनेजमेंट, हिस्ट्री में रिक्रूटमेंट मांगा गया है। इस इस रिक्रूटमेंट में सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप लोगों ने UGC नेट, स्लेट, सेट या फिर पीएचडी या फिर पीएचडी क्वालिफाई किया किया हुआ है तो भी आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप लोगों ने नहीं क्वालिफाई किया हुआ है तो भी यहाँ आपको अप्लाई करने का मौका दिया जा रहा है और एक अच्छी अच्छी सैलरी भी यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड कराई जा रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पर UGC नेट, स्लेट, सेट और पीएचडी के लिए पाँच सौ पच्चीस रुपया पर हावर्स की सैलरी यहाँ प्रोवाइड कराई जाएगी कि अगर आप कम से कम तीन घंटे भी इस यूनिवर्सिटी में रोज़ पढ़ा रहे हैं तो आपको पंद्रह सौ रुपया पर मंथ के पर डे के हिसाब से सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। और अगर आप लोगों ने नहीं किया हुआ है UGC, सेट, नेट, गेट या पीएचडी तो भी आप लोगों को यहाँ पर चार सौ पचास रुपये पर मंथ की सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी पर हावर्स, यानी कि पंद्रह सौ रुपये पर पर डे के लगभग और पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये पर मंथ के लगभग आप लोगों को यहाँ सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। ऐसे लोग भी यहाँ पर पढ़ा सकते हैं जो रिटायर्ड हैं टीचर के पद से या फिर एडवोकेट के रूप में प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो गाइस ये थी भारत की चार यूनिवर्सिटियाँ जहाँ से, जिसमें से दो यूनिवर्सिटियों में रेगुलर पोस्ट है और दो यूनिवर्सिटी में गेस्ट फैकल्टीज़ पे रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है। तो इन चारों यूनिवर्सिटी में से अगर किसी भी यूनिवर्सिटी से आप अप्लाई करना चाहते हैं तो चारों का जो लास्ट डेट है बचा हुआ है, लास्ट डेट से पहले फॉर्म को फिलअप कर लें। इस तरीके की और भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलते रहते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.